Welcome back friends. तो पिछली वीडियो से कंटिन्यू करते हैं। अ, पहले मैं दो चीज़ बताता हूँ कि एक तो पहले मैंने यहाँ पर कल इसका नाम डैशबोर्ड रखा था, तो मैंने इसका नाम चेंज करके डैशबोर्ड पेज कर दिया, क्योंकि पेज से बेटर है, जैसे लॉगिन पेज, डैशबोर्ड पेज, तो उसे मैंने पेज ऐड कर दिया है। और एक और चीज़, मुझसे कल एक ने पूछा था कि मैंने, अ, जैसे pytest पहले रन कर दिया था और लाइक उसका पैकेज बाद में इंस्टॉल करा, तो पहले जब पहले pytest रन कर दिया तो वो चला कैसे? तो मैंने ये देखा कि यहाँ पर मेरा जो, अ, इन्वायरमेंट है वो देखिए, ये ग्लोबल इन्वायरमेंट एक्टिवेट है, मतलब यहाँ पर मेरा वर्चुअल इन्वायरमेंट एक्टिवेट नहीं है। अगर वर्चुअल होता तो यहाँ पर आगे वर्चुअल इन्वायरमेंट का नाम लिखा था, जो नाम मेरा वर्चुअल है V E N V. But मैं अगर यहाँ पर अपना चेक कर रहा हूँ तो मेरा वर्चुअल वाला ही ऑन है, लाइक एक्टिव है, बट ये पता नहीं यहाँ पर वर्चुअल वाला एक्टिवेट क्यों नहीं हो रहा, इसे मैं बाद में देखता हूँ। बट अगर आपके केस में अगर वो कुछ रन ना हो पहले, तो आप मतलब पहले उसका पैकेज इंस्टॉल कर लेना अपने इन्वायरमेंट में, फिर जैसे pytest और बाकी सारी चीज़ें रन हो जाएंगी। तो अब कंटिन्यू करते हैं। मतलब लॉगिन तो हमारा टेस्ट केस बन चुके हैं, अब डैशबोर्ड से करते हैं, मतलब आफ्टर लॉगिन। तो डैशबोर्ड में हमें ऐड करना होगा, चलते हैं डैशबोर्ड पर, पहले इसे लॉगिन कर देते हैं, एडमिन वन टू थ्री, ठीक है। अब लॉगिन के बाद हमें क्या-क्या स्टेप्स करने हैं, हमें पहले एडमिन पर होवर करना है और फिर हमें, अ, जॉब पर होवर करना है और फिर एम्प्लॉयमेंट स्टेटस पर क्लिक। तो एडमिन पर होवर करने के लिए उसका रिलेटिव एक्सपाथ कॉपी, इसे करते हैं अब अपने इस यहाँ पर ऐड। अब मैं मतलब, अ, डायरेक्ट वहीं से कर रहा हूँ कंटिन्यू, लाइक ये क्या है, इसे एज अ बटन कह सकते हैं। चलिए एडमिन एक्सपाथ, ओके। अ, उसके बाद और क्या-क्या है, एडमिन के बाद अब जॉब है, तो जॉब का भी कर लेते हैं, रिलेटिव एक्सपाथ। अब मैं यहाँ पर जॉब का भी लिख, लिख देता हूँ, अ, उसे भी बटन लिख देते हैं, जॉब एक्सपाथ, ओके। और इसके बाद क्या है, जैसे हमने पहले एडमिन पर होवर करा, जॉब पर होवर करा, अब हमें इस बटन पर क्लिक करना है, तो इसका भी एक्सपाथ, Self dot button button का नाम क्या था, employment status, employment status S T T U S, उसका एक्स पाथ है ये, उसके एक्स पाथ को यहाँ पर पेस्ट, ठीक है। ओके, तो उसके, उसको हम क्लिक करने के बाद तो वो एम्प्लॉयमेंट वाला पेज खुलेगा, ठीक है। तो अब फंक्शंस बना लेते हैं उसके। इसी को मैं पहले कॉपी करता हूँ, नीचे पेस्ट, पहले वाले का फंक्शन बना लेते हैं। आ, उसका क्या था, लाइक इसको लगते हैं क्लिक एडमिन, ठीक है, और सेल्फ डॉट ड्राइवर, ओके नहीं हमें यहाँ पर होवर करना है, सॉरी क्लिक नहीं करना, होवर, होवर एडमिन। अब यहाँ पर इसका आ, ये रख देते हैं, क्या था उसका नाम एडमिन का, ये बटन, बटन एडमिन एक्सपाथ, ये टेक्स्ट नहीं है, ठीक है। रिटर्न इसमें आएगा, होवर में भी रिटर्न आएगा। और उसके बाद पेस्ट करते हैं दोबारा, फिर मुझे होवर करना है जॉब पर, होवर जॉब, फिर यहाँ पर जॉब का आएगा बटन जॉब एक्सपाथ, ये हट जाएगा, ठीक है। और क्या है फिर, एम्प्लॉयमेंट स्टेटस पर था, होवर एम्प्लॉयमेंट स्टेटस, ठीक है, यहाँ पर मैं उसका रख देता हूँ बटन एम्प्लॉयमेंट स्टेटस, ठीक है। अब ये मेरी तीनों चीज़ें रेडी हैं। अब टेस्ट में, ठीक है, टेस्ट में अब न्यू टेस्ट केस बनाते हैं, न्यू पाइथन फाइल, उसका नाम रखते हैं टेस्ट। लॉगिन कर लिया था। अब हमें टेस्ट क्या करना है, हमारी मेन चीज़ क्या है कि हमें एडमिन पर, जॉब पर, एम्प्लॉयमेंट स्टेटस पर जाकर, ओके, ये काउंट, काउंट टेस्ट करते हैं, मतलब हमने ऐड करने के बाद ये काउंट टेस्ट करेंगे। तो इसका नाम ले देते हैं एम्प्लॉयमेंट स्टेटस काउंट, कि हमें काउंट टेस्ट करना है कि मतलब वो लाइक स्टेटस यहाँ पर ऐड हो रहा है या नहीं हो रहा, ठीक है। तो स्टेटस काउंट, ठीक है, ये पाइथन फाइल हो जाएगी, मतलब एक टेस्ट केस फाइल बन गई है। और लॉगिन में क्या क्या था, ठीक है, तो यहीं से भी पहले उठा लेते हैं कि देखिए अब स्टेटस काउंट करने के लिए, मतलब ये टेस्ट करने के लिए पहले लॉगिन तो करना ही है, तो इसका मतलब ये तो कॉमन ही होगा, मतलब लॉगिन तो करना ही है तो कॉमन होगा ना। तो इसे मैं कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट करता हूँ। अब देखिए pytest तो इम्पोर्ट करना ही है, ये लॉगिन भी इम्पोर्ट होगा, डैशबोर्ड भी इम्पोर्ट होगा। ओके, यहाँ से यहाँ तक तो लॉगिन हो जाएगा। अब लॉगिन होने के बाद हमें क्या करना है, जैसे लॉगिन हो रहा है, लॉगिन होने के बाद हमें इस एडमिन पर होवर करना है। और होवर करने के लिए क्या करना होता था, अ, हमें एक्शन चेन्स इंपोर्ट करनी होती थी। जैसे मेरा एक पहले की वीडियो है माउस होवर, उसमें बताया है मैंने। तो पहले एक्शन चेन इंपोर्ट करनी होगी, तो लिखेंगे from selenium dot web driver import capital A action chains. अब एक्शन चेन्स इंपोर्ट कर दिए हैं, अब वो हमें यहाँ पर यूज़ करनी है इसके बाद। तो उसे यूज़ करने के लिए एक्शन चेन्स, फिर उसके अंदर हम ड्राइवर लिखते थे, बट यहाँ पर हमें सेल्फ डॉट ड्राइवर लिखना होगा क्योंकि हम इसे फंक्शन के अंदर यूज़ कर रहे हैं ड्राइवर को। तो सेल्फ डॉट ड्राइवर, अब डॉट, अब क्या करना था, मूव टू एलिमेंट, मतलब किस एलिमेंट के ऊपर मूव करना है। अगर आपको ये चीज़ समझ में नहीं आ रही तो आपको पहले फिर मेरी माउस होवर वाली वीडियो देखनी होगी, ये सारा उसी में से ही मैंने बताया हुआ है, तो हम वही कंटिन्यू कर रहे हैं। अब हमें किस एलिमेंट पर मूव करना है, हमें इस एडमिन पर मूव करना है, तो अब हम उस एडमिन का देंगे वहाँ पर कंप्लीट। तो एडमिन किस में था, डैशबोर्ड पेज में था, तो ओके ये रहा। तो डैशबोर्ड का शॉर्ट फॉर्म था D B dot hover admin. अब हमें एडमिन पर होवर करना है और उसके बाद हम लगाते थे परफॉर्म, ठीक है। अब एडमिन पर होवर होने के बाद सेम चीज़ है, इसे करता हूँ मैं कॉपी, अरे अरे इसे करते हैं कॉपी, इसे करते हैं पेस्ट। अब हमें यहाँ पर होवर किसको करना है, एडमिन के बाद हमें होवर करना है जॉब को, होवर जॉब, ठीक है। अब जॉब को होवर करने के बाद मतलब सेम चीज़ कॉपी पेस्ट। अब किसको होवर करना है, एम्प्लॉयमेंट स्टेटस को। अब फिर यहाँ पर डॉट क्लिक करना है, हमें उस पर क्लिक करना है, तो डॉट क्लिक। ओके, एक बार इसको चलाकर देख लेते हैं कि ये मतलब सही से चल रहा है या नहीं चल रहा। तो pytest सिर्फ इसी फाइल को चलाते हैं। तो ये फाइल है टेस्ट केस के अंदर, टेस्ट केस, अरे अरे यहाँ पर टाइप हो रहा है ये, Test case then slash then file का नाम क्या है, test underscore E M P S T A T U S status underscore count. ये कैपिटल और स्मॉल का भी ध्यान रखना पड़ता है इसमें, ठीक है, शायद करेक्ट है। चला कर देखते हैं कि कैसे काम करता है। ऐसे मतलब शॉर्ट शॉर्ट जैसे कि थोड़ा कोड लिखने के बाद ये बेटर हो गए, हम इसे देख लें, क्योंकि अगर हम पूरा लिखेंगे और फिर बीच में कहीं गड़बड़ आएगी तो मतलब मुश्किल है फिर ढूंढना। बट अगर हम थोड़ा थोड़ा लिख कर चला चलाते देखेंगे, देखते रहेंगे तो हमें पता चल जाएगा कि कहाँ पर मिस्टेक हो रही है। जैसे फेल हो गया, move target out of out of bounds, okay. और ये कहाँ पर आया है? ओके, इस वाली लाइन में आया है जॉब पर। ओके, मेरे हिसाब से शायद उसे या तो जॉब का मिला नहीं। हम यहाँ पर टाइम डॉट स्लीप लगा कर देखते हैं। आ, मतलब क्या पता होवर करने में कम से कम एक सेकंड का टाइम लगता हो, मतलब एक सेकंड का टाइम लगता हो जॉब को विजिबल होने में, बट ये तो कंटिन्यूसली लाइक वर्क करेगा तो शायद इसे दिखा ना हो। तो एक बार ये टाइम डॉट स्लीप लगा कर भी चेक कर लेते हैं। अब शायद चल जाना चाहिए। एडमिन पर होवर हुआ, जॉब पर हुआ, एम्प्लॉयमेंट स्टेटस पर क्लिक हो गया, ठीक है, ग्रीन डॉट मतलब टेस्ट केस पास। अब इसके बाद क्या करना है हमें, मतलब एम्प्लॉयमेंट स्टेटस के बाद अब देखिए कोई न्यू न्यू पेज है, आ, इस पेज का नाम है एम्प्लॉयमेंट स्टेटस। तो इसका फिर हम अलग बनाते हैं एक और पेज, लाइक पेज ऑब्जेक्ट्स में एक और पेज, न्यू पाइथन फाइल, इसका नाम रखते हैं employment employment status page, okay. अब इसमें हम उसका एक्सपाथ स्टोर करते हैं, डैशबोर्ड वाला काट देते हैं। लॉग इन इसकी नीड है हमें नहीं, इसकी भी नीड अब ओके। यहाँ से कॉपी करना है तो एक कॉपी कर लेते हैं, ठीक है। इसका क्लास का नाम रखेंगे ई एम पी स्टेटस, ठीक है, ओके। अब उसमें हमें क्या करना है, इसमें हमें अब हमें ऐड करना है, एक स्टेटस ऐड करना है। तो पहले ऐड वाले बटन को ही एक्सपाथ, ओके, उसको एक्स पाथ को मैं पहले यहाँ पेस्ट कर देता हूँ। ओके, अब ये बटन है, उस ठीक है, बटन ऐड बटन कर देता हूँ इसे, ऐड बटन। ओके, बटन फिर यहाँ पर आ रहा है ना, अ, पहले आ रहा है, यूज़र नेम की जगह रख देते हैं ऐड स्टेटस, ऐड स्टेटस, ठीक है। ओके, अब इसके बाद हमें क्या करना होता था, एक डेफ उसे करते हैं यहाँ पर पेस्ट, ठीक है। अब हमें क्या करना है, क्लिक करना है हमें, तो क्लिक, अरे सी स्मॉल रखता हूँ मैं, क्लिक ऐड बटन, ठीक है। और यहाँ पर फिर उसका यही आएगा, आ, क्या नाम है, बटन, ठीक है। और यहाँ पर मुझे क्लिक करना है, तो dot click brackets, okay. User name यहाँ पर आएगा नहीं क्योंकि हम इसमें कुछ इनपुट तो कर नहीं रहे। ओके, तो आई थिंक ये सही है। बाकी ऐड के बाद हमें क्या करना होता है, इनपुट फील्ड है एक। ओके, इसको कर देते हैं हम selector hubs, copy relative XPath, ये मैं टेस्ट कर रहा था। अब हमें क्या करना है, इसका नाम रख देते हैं सेल्फ डॉट, ये इनपुट फील्ड है, तो इनपुट फील्ड अब क्या है, ये नेम की है, X path equals to brackets में, ठीक है। अब उसका वही यही डेफ करना है इसमें, control plus C control plus V. अब इसमें क्या करना है हमें, इनपुट न्यू स्टेटस, क्योंकि ये स्टेटस है, एम्प्लॉयमेंट स्टेटस है, तो इनपुट न्यू स्टेटस। ओके, अब यहाँ पर इसका नाम आएगा, क्या नाम था, input field, input field name X path, और इसमें यहाँ पर सेंड कीज आएगा अब, क्योंकि हमें इसमें अब एंटर करना है ना, सेंड कीज ब्रैकेट यहाँ पर बना बना के मैं नेम कर देता हूँ, नेम यहाँ पर भी आएगा वो नेम। ओके, आई थिंक ये करेक्ट है। अब इसको काट देते हैं। Test login, login test की नीड अभी फ़िलहाल नहीं है, इसे भी काट देते हैं। ठीक है, हम इस टेस्ट केस पर काम कर रहे हैं और हमारा ये पेज है। ठीक है, तो सबसे पहले अब हमें इसे कॉल करना होगा क्योंकि ये न्यू पेज है। तो ये फिर from page objects dot employment status page. अब इसमें से हमें क्या बनाना है, इसको बुलाना है, वही कल की तरह, कल जैसे ये सब कॉल किए थे सेम वही मैं कॉल कर रहा हूँ। अब इसको फिर मुझे डिफाइन करना है इन दोनों की तरह, तो उसके लिए फिर ई एस कर देता हूँ, एम्प्लॉयमेंट स्टेटस। उसके लिए क्या करना है अब, उसके उसका नेम, ठीक है, ब्रैकेट में सेल्फ डॉट ड्राइवर। ओके, अब हमें जैसे यहाँ पर खुलने के बाद वो ओपन हो रहा था, तो अब हमें क्या करना है, उस बटन पर क्लिक करना है ना। इसके बाद हमें ओके एक बैक चलते हैं, एडमिन जॉब एम्प्लॉयमेंट स्टेटस। अब हमें इस पहले इस बटन पर क्लिक करना है, तो फिर बटन को कॉल करने के लिए पहले एम्प्लॉयमेंट स्टेटस करना पड़ेगा कॉल डॉट, अब क्या था उसका नाम, क्लिक ऐड बटन ना, ओके। उसके बाद दोबारा एम्प्लॉयमेंट स्टेटस कॉल करना है डॉट इनपुट न्यू स्टेटस। ठीक है, अब मुझे इसमें नाम रखना है स्टेटस का, तो पहले से क्या क्या नाम है, ओके अब रखते हैं automation tester रखते हैं, automation tester. एक और बात देखिए, न्यू इनपुट करने से पहले हमें पहले काउंट करना होगा कि पहले कितने हैं। जैसे मान लो पहले छः हैं, फिर हम न्यू ऐड करेंगे तो सात हो जाने चाहिए यहाँ पर, तो पहले काउंट करना होगा कि कितने हैं, छः। बट हम देखो छः को ना यहाँ पर ऐसे हार्ड कोड नहीं कर सकते, सॉरी मतलब सिक्स को हम यहाँ पर ऐसे हार्ड कोड नहीं कर सकते, मतलब लिख नहीं सकते कि पहले छः हैं, क्योंकि क्या पता कोई और भी टेस्ट कर रहा हो, मतलब manual tester टेस्ट कर रहे हो या फिर कोई और टेस्ट कर रहा हो, तो ये नंबर्स तो चेंज होते रहेंगे, मतलब ज़ीरो थ्री फोर, तो हम डायरेक्ट लिख नहीं सकते। तो हम पहले एक्स पाथ की हेल्प से इसे लाइक काउंट करते हैं कि कितने हैं। तो अपना एक्स पाथ खोलते हैं। अभी आप बस फॉलो कीजिए, आपको समझ में आ जाएगा कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। इसे करते हैं इंस्पेक्ट। तो पहले इंस्पेक्ट करते हैं कि ये मतलब पूरा बॉक्स आना चाहिए, ठीक है। इससे पूरा बॉक्स है, इससे नीचे वाला बॉक्स है, इससे हेडलाइन है, इससे है ये वाला बॉक्स, तो इस पर क्लिक करते हैं। हमें देखिए अभी इसमें एम्प्लॉयमेंट स्टेटस भी आ रहा है, मतलब वो ऑरेंज वाला, बट हमें वो नहीं चाहिए। हमें ये टेबल के अंदर देखिए थ्रेड ये रहा, बॉडी, हमें बॉडी चाहिए। तो देखिए इस बॉडी में ये रहे एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो इस बॉडी में सात है। तो हमें ये काउंट करना है यहाँ से, जैसे अगर वो वहाँ पर पाँच होंगे तो यहाँ पर बस पाँच आएंगे, तो हम ये काउंट करते हैं। तो इसके लिए पहले इसका एक्स पाथ चाहिए होगा हमें।
ओके, कहाँ गया यार ये सिलेक्टर हब, यही था, नहीं ये नहीं था, टेबल नहीं था, ओके ये था। तो इसका मुझे चाहिए एक्स पाथ। तो देखिए टी आर वन है, मतलब one two three four five six seven वो है। इसे मैं कॉपी करता हूँ, एम्प्लॉयमेंट स्टेटस पेज पे चलते हैं, यहाँ पर डाल देता हूँ इसे सेल्फ डॉट, इसका नाम लाइक टोटल फील्ड रख देते हैं फ़िलहाल, टोटल फील्ड एक्स पाथ, और इसमें एक्स पाथ करते हैं पेस्ट। अब देखिए टी आर वन, हमें ये टी आर ये काउंट हटाना होगा, जैसे कि अब ये कॉमन है तो अब ये मतलब छः के लिए कॉमन है। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं आपको करके दिखाई देता हूँ, इसे मैं कॉपी करता हूँ और यहाँ पर पेस्ट करता हूँ, एंटर। देखिए सात एलिमेंट्स मैचिंग, क्योंकि सातों के लिए कॉमन है, तो हमें एक कॉमन ढूंढना था, तो वो कॉमन ये है, मतलब मैंने काउंट हटा दिया तो वो कॉमन है सातों के लिए, तो ऐसे मुझे मिल गया है ये, तो ये सातों के लिए कॉमन है। अब मुझे इसका फंक्शन और बनाना पड़ेगा। ओके, कंट्रोल प्लस वी, इसका नाम रख देते हैं लाइक वही रख देते हैं total status, total underscore status. यहाँ पर फाइंड एलिमेंट्स आएगा क्योंकि वो एक से ज़्यादा है तो एलिमेंट्स आएगा। ओके, सेंड कीज आएगी नहीं। ओके, शायद ये इतना ही होगा, नेम भी हट जाएगा। ओके, अब टेस्ट पे चलते हैं अपना। अब यहाँ पर हम लिख देते हैं फॉर लूप लगा देते हैं, फॉर लूप से हम काउंट कर सकते हैं, लाइक फॉर आई इन, उसका नाम क्या था, E M dot E S, sorry E S dot total status. Okay, अब देखिए ये आई तो चलेगा इसमें टोटल स्टेटस में। अब पहले मैं बाहर वो कर देता हूँ, like old status count equals to zero, initially इसे ज़ीरो रखते हैं। यहाँ पर अब करते हैं वो कैपिटल है क्या, old status count equals to old status count plus one. देखिए मैंने पहले काउंट को ज़ीरो रखा, अब ये मैंने आई को करा इस लूप में, तो इसके अंदर कितने मेंबर हैं, सात मेंबर हैं मतलब अभी के लिए। तो ये आई चलती रहेगी सात बार, तो ये मतलब ये लूप सात बार चलेगा और इसमें प्लस वन प्लस वन सात बार होगा, तो मतलब इसका काउंट फिर हो जाएगा सेवन। तो मतलब हमने ये हार्ड कोड नहीं किया, मतलब हमने डायरेक्ट यहाँ पर सेवन ही लिखा, हम ऐसे इसका काउंट मेजर कर रहे हैं। अब जैसे कि अगर वो पाँच होता तो ये लूप चलती पाँच बार और इसमें वन प्लस होते पाँच बार, तो इसमें फिर इसका टोटल हो जाता पाँच। तो इसलिए हमने ये हार्ड कोड नहीं किया। एक बार हम इसे ना प्रिंट करा कर भी देख लेते हैं, प्रिंट ओल्ड स्टेटस काउंट। चलिए अभी देख लेंगे। बाकी इस पर हमने ऐड बटन पे क्लिक करा, इनपुट फील्ड डाली। अब इनपुट फील्ड डालने के बाद क्या था, okay add button, input field save, ठीक है। तो ई एस डॉट ये रहा, ओके क्या नाम था उसका सेव का, मैं खुद भूल गया हूँ। टोटल स्टेटस नहीं, ओके मैंने सेव का भी बनाया ही नहीं है। इनपुट फील्ड है वो, वो ऐड बटन है, ठीक है। अभी सेव का मैंने बनाया ही नहीं है, आ, सेव का भी कर देते हैं। Copy relative X path, self dot button है ये, सेव बटन है और इसका एक्स पाथ है हमारे पास। अब इसका एक्स पाथ यहाँ पर पेस्ट कर देते हैं। ओके अब ये बटन है तो इसको ये क्लिक होगा बटन, तो ये वाला कॉपी करते हैं, control plus C, control plus V, okay click save, save button. और यहाँ पर भी ये चेंज होगा, बटन के बाद क्या है वो अंडरस्कोर सेव एक्स पाथ है, सेव, हाँ। और इसमें हमें क्लिक करना है ना, ओके ये अच्छा ब्रैकेट, ठीक है डन। अब वहाँ पर जाकर हमें ई एस डॉट क्लिक, ये रहा क्लिक सेव बटन। अब देखिए ये ना लाइक मीनिंगफुल इसलिए है, देखो जैसे पहले लॉगिन है, देखिए इनपुट यूज़र नेम, तो यूज़र नेम इनपुट करा, इनपुट पासवर्ड, पासवर्ड इनपुट करा, क्लिक लॉगिन, तो लॉगिन पर क्लिक करा, फिर एक्शन चेंज, सो फिर मूव करा, होवर एडमिन पर मूव करा, फिर जॉब पर मूव करा, फिर स्टेटस पे मूव करा, फिर क्लिक ऐड बटन। तो ऐसे ना ये मतलब रीडिंग लाइक मीनिंगफुल होनी चाहिए ताकि पढ़ने में भी समझ में आए किसी को कि क्या चल रहा है। तो इनपुट न्यू स्टेटस, अब न्यू स्टेटस इनपुट करा, फिर क्लिक सेव बटन, तो सेव बटन पर क्लिक कर दिया।
ओके, तो देखिए अब इस पे करने के बाद ये जो स्टेटस है, ये जो काउंट है वो एक बढ़ना चाहिए ना। तो एक, एक काम करते हैं, इस, इसको ना दोबारा से रन करते हैं, लाइक यहाँ पर रन कराते हैं दोबारा से। इस बार मैं जे ले लेता हूँ। ओके, अब इसमें अब हम एक और बना देते हैं, लाइक न्यू बना देते हैं एक new status, new status count. तो न्यू स्टेटस काउंट को इनिशियली ज़ीरो रखते हैं। ये टेस्ट केस ना मैं अपनी तरफ से बना रहा हूँ, तो आप भी मतलब कोई सा भी टेस्ट केस बना सकते हैं प्रैक्टिस के लिए। मैं बस उनका काउंट का स्टेटस बना रहा हूँ कि मतलब एक ऐड कर रहा हूँ तो काउंट बढ़ना चाहिए एक, तो बस उसी के लिए। ओके, इसकी जगह न्यू आएगा, ठीक है, इसकी जगह भी न्यू आएगा, ठीक है। ओके, अब, अब यहाँ पर हम लगा सकते हैं एसर्ट, ओ सॉरी इफ, तो if old status count plus one equals to new, okay equals to आएगा, sorry, new status count, then assert true, else assert false. देखिए इसमें क्या हो रहा है कि मतलब पहले मैंने ओल्ड काउंट करा तो वहाँ सात थे, तो यहाँ पर सात काउंट हो गए। अब मैंने ऐड कर दिया न्यू स्टेटस, अब मैं इसमें दोबारा से काउंट लगा दिया, अब मैंने इसको एक और बनाया अलग से वेरिएबल न्यू स्टेटस काउंट, तो अब ये इसमें एक बढ़ गया है तो ये आठ हो गए, तो मतलब इसकी वैल्यू आठ होनी चाहिए। तो अगर हम ओल्ड में एक ऐड करेंगे तो आठ आएगा ना, तो मतलब अगर ये वैल्यू मतलब ये ट्रू है तो ऐसा ट्रू हो जाएगा, वरना फॉल्स हो जाएगा। तो ये टेस्ट केस मैंने डेवलप करा है। बाकी आप अपनी मर्जी से अपनी प्रैक्टिस से कुछ भी कर सकते थे। लाइक एक और टेस्ट केस मेरे दिमाग में आ रहा है कि जैसे कि हमने हमने क्या स्टेटस करा है ऐड automation tester. तो आप एक टेस्ट केस बना सकते हैं जिसमें वो फाइंड करे कि इस, इस लाइन में automation tester है या नहीं है। तो अब वो एक एक बारी से फाइंड करेगा फॉर लूप की हेल्प से। तो अगर उस, जैसे उसे टेक्स्ट मिल जाएगा तो ट्रू है, अगर उसने पूरे में टेस्ट चेक करा और उसे वो वाला टेक्स्ट नहीं मिला तो फॉल्स है। तो आप ये वाला टेस्ट केस भी बना सकते हैं। मैं तो जस्ट प्रैक्टिस एक उठा लिया मैंने, एक बार इसे चला कर देख लेते हैं। इसे कर देते हैं रन, ये करेक्ट है ना? ओके, एंटर, देखते हैं क्या होता है। पक्का एक ना एक बारी तो रुकेगा ही, लग नहीं रहा एक बारी में सीधा होगा।
एडमिन पर क्लिक हो गया, जॉब पर, एम्प्लॉयमेंट स्टेटस पर, फेल। ओके, क्या गलती आ गई? नन टाइप है कुछ, मतलब कहीं कुछ रिटर्न करना है हमें। नन टाइप जब होता है जब हम कुछ रिटर्न नहीं करते। ओके ठीक है, तो यहाँ पर देखिए टोटल स्टेटस में आया है पंगा, क्योंकि जो टोटल स्टेटस का जो एक्स पाथ है वो हमने रिटर्न नहीं करा। तो एम्प्लॉयमेंट में जाएंगे, टोटल स्टेटस यहाँ पर लगा देंगे रिटर्न। जब भी नन आए या फिर कुछ नल आए तो ऐसे ही हमने उसमें क्या था, कहाँ गया, okay okay okay, hover, hover में क्या था, होवर वाला इसी के अंदर तो था, हाँ ये रहा होवर। तो होवर में क्योंकि हमें यहाँ पर इसका वो चाहिए था एक्स पाथ, तो जहाँ क्योंकि ये मूव करेगा ना उस एलिमेंट में और हम इसके अंदर एक्स पाथ डालते थे, तो अभी हमारा एक्स पाथ इन पेज पे है, तो अगर हमें उस वापस एक्स पाथ को इस पेज पे भेजना होता है तो हम रिटर्न करते हैं, तो इसलिए हमने होवर में भी रिटर्न डाला था और इसमें भी रिटर्न डाला है। और तो कहीं नहीं आएगा, मैं पहले देख लेता हूँ स्टेटस में, ये तो क्लिक है, क्लिक में नहीं आता, इसमें भी नहीं आता, इसमें भी नहीं आएगा। एक बार आप दोबारा चला कर देख लेते हैं, हाँ, देखते हैं क्या रिजल्ट होगा। ओके, लॉगिन, एडमिन पर होवर, जॉब पर यस, एम्प्लॉयमेंट स्टेटस पर स्टेटस ऐड हो गया, automation tester successfully, yes, I think pass. वाह फेल। ओके, असर्शन एरर आया। ओके, प्रिंट ओल्ड, हाँ ये मैंने एक प्रिंट भी कराया है, ओल्ड स्टेटस काउंट ये वन आया है। अच्छा यहीं पर ही कुछ गड़बड़ हो गई, क्योंकि जो ओल्ड स्टेटस काउंट है ये वन तो होना ही नहीं चाहिए, ये कम से कम मतलब जितने ओल्ड हैं वही होगा। क्या गड़बड़ कर दी मैंने इस। देखिए अगर मैं कंट्रोल करता हूँ और इस पर क्लिक करता हूँ ना, तो जहाँ पर ये डिफाइन हुआ है ना, हमें ये वहाँ पर ले जाएगा। तो मैंने इस पर क्लिक किया, ये यहाँ पर डिफाइंड हुआ था। फाइंड एलिमेंट्स, हाँ ये ऐसा आना था यहाँ पर एलिमेंट्स। ओके अच्छा देखिए मैंने यहाँ पर ये सबसे बड़ी गलती कर दी, यहाँ पर ये इनपुट फील्ड वाला मैंने डाल दिया, मुझे यहाँ पर डालना था ये टोटल फील्ड वाला। ओके सॉरी, टोटल फील्ड वाला डाल दिया, और तो सब कुछ ठीक है ना। हाँ ओके, मैं एक काम और करता हूँ, ये जो प्रिंट है ना, इस प्रिंट को मैं एक बार नीचे भी प्रिंट करा देता हूँ, लाइक इन केस अगर कुछ और गलती होती है तो फिर मुझे न्यू वाले का काउंट पता चल जाएगा।
अब देखिए एक और बात, इसमें ना अब मैंने ये हार्ड कोड किया हुआ है automation tester, मतलब जैसे वहाँ पर वो पहले सेव हो चुका है automation tester, अगर मैं दोबारा रन करूँगा तो ये चलेगा नहीं क्योंकि मैंने यहाँ पर हार्ड कोड करा है। इसकी जगह बेटर सोल्यूशन था कि मैं इसे भी लाइक डायनामिक करता, जैसे मैंने यहाँ पर काउंट डायनामिक किया हुआ है, काउंट को मैंने डायरेक्ट सिक्स नहीं रखा, ऐसा मुझे ये भी डायनामिक करना था। तो इसकी, इसको आप, आप भी कर सकते हैं, मतलब आप ऑनलाइन देख लेना किसे कैसे डायनामिक करना, मतलब डायनामिक स्ट्रिंग कैसे बनाते हैं, मतलब दस कैरेक्टर की, पंद्रह कैरेक्टर की, जो भी है। फ़िलहाल तो मैंने बस इसे वन कर देता हूँ यहाँ पर चेंज करने के लिए। ओके, इसे एक बार चला कर देखते हैं। अब इस बार तो शायद कुछ गड़बड़ ना हो। ओके, एडमिन पर हुआ, जॉब पर हुआ, एम्प्लॉयमेंट स्टेटस पर हुआ, automation tester वन आया, सक्सेसफुल हुआ, सेवन आया, एट आया, यस। देखिए रेड डॉट मतलब पास है, सक्सेस, यस। ठीक है, तो हमने ये मतलब टेस्ट केस भी बना लिया कि मतलब हम उसमें एक ऐड कर रहे हैं तो उसका काउंट बढ़ना चाहिए, और फिर हम उसका काउंट कर रहे हैं तो वो मतलब बढ़ रहा है एक, तो इसका मतलब है कि ये ऐड हो रहा है, तो वो ऐड वाली फंक्शनैलिटी सही चल रही है। अब हम ये भी टेस्ट कर सकते हैं, जैसे मैंने बताया कि नाम, नाम भी टेस्ट कर सकते थे कि नाम सही से ऐड हो रहे हैं या नहीं हो रहे, मतलब नाम एकदम सेम वही हो रहे हैं नहीं हो रहे, वो आप ट्राई करना। अब इसमें क्या बचा, अब लॉग इम्प्लीमेंट करते हैं। तो लॉग इम्प्लीमेंट करने के लिए पहले पेज को हमें एक न्यू बनाना पड़ेगा, not Python file, new Python package, उसका नाम हम रखेंगे यूटिलिटीज़। ओके, यूटिलिटीज़। अब उस, उस यूटिलिटीज़ के अंदर हम अपनी लॉग फाइल बनाएंगे। लॉग फाइल का नाम मैं लॉगर रख देता हूँ। और एक और बनाना होगा हमें, लाइक डायरेक्टरी बनाते हैं एक, जिसमें हम अपने logs को स्टोर करेंगे। एक और डायरेक्टरी बना देते हैं जिसमें हम अपने reports को स्टोर करेंगे, reports को, ठीक है। अब देखिए यूटिलिटीज़ में लॉगर जो है इसके अंदर हमें वही जो हमने अपनी logs की वीडियो में देखा था सेम वही कोड डालना है। तो मैं ये कोड ना डायरेक्ट यहाँ से कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ, क्योंकि ये वन टाइम है तो इसलिए कॉपी पेस्ट तो चलेगा ही, वन टाइम है। कॉपी पेस्ट कर लिया, ठीक है। अब देखिए इस लॉग को कॉल करने के लिए हमें क्या करना होता था, चलिए मैं पहले लॉग ना टेस्ट केस इस पर लॉग इन में इम्प्लीमेंट करता हूँ पहले। अगर मैं देखिए सब में इम्प्लीमेंट करूँ तो काफ़ी वीडियो लंबी हो जाएगी, तो बस लॉग इन में करता हूँ मैं। इस वाले टेस्ट केस को बंद कर देते हैं। अब देखिए लॉग को इम्प्लीमेंट करने के लिए क्या करना पड़ता था, ओके पहले तो मैं इसकी ये चेंज करता हूँ, इसका लेवल मैं इन्फो करता हूँ, और तो कुछ चेंज करने की, हाँ ये आ, ये logs सही है ना, हाँ logs सही है, मतलब यहाँ पर मेरी फाइल सेव हो गई। फाइल का नाम मैं माई हटा देता हूँ, और लग रहा है, ठीक है। अब मुझे ये लॉग क्लास को कॉल करना है, तो सबसे पहले इसमें तो फ्रॉम यूटिलिटीज़ डॉट लॉगर, ठीक है, फ्रॉम कहाँ गया, ओके ये रही, okay logger dot import log class, ठीक है। अब अब देखिए क्या करना होता था, ये हम पहले देख चुके हैं कि जैसे कि मुझे मैंने यहाँ पर इम्प्लीमेंट करा था, तो उस लॉग क्लास को मुझे क्लास के अंदर कॉल करना है और फिर एक सेल्फ बनाना है और फिर मैं लॉग लिख सकता हूँ अपनी। तो इसे काट देता हूँ। तो लॉग क्लास को मैं इस ये रही क्लास, क्लास के अंदर कॉल करता हूँ लॉग क्लास, फंक्शन के अंदर self dot get the logs method है, इसे मैं किसी एक के अंदर स्टोर कर देता हूँ, जैसे लॉग इक्वल्स टू, ठीक है। अब ठीक है, अब लॉग लिखना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ से लिखते हैं लॉग डॉट इन्फो, जैसे कि ये हमारा पहला टेस्ट केस है। ओके, तो वही लिख देते हैं पहले, टेस्ट केस ज़ीरो ज़ीरो वन, यही नाम रखा था ना हमने यहाँ पर भी, ठीक है, ज़ीरो ज़ीरो वन। एक और लिख देते हैं लॉग डॉट इन्फो, लाइक पहले टेस्ट केस का नाम लिख दिया, फिर मैं लिख देता हूँ टेस्ट के स्टार्टिंग, लाइक अब मतलब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है टेस्ट के स्टार्टिंग, और फिर यहाँ पर लिख देते हैं log dot info like entered user name, मतलब हमने यहाँ पर यूज़र नेम एंटर्ड कर दिया। फिर लॉग डॉट इन्फो, अरे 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 कहाँ पहुँच गया मैं ये, ठीक है, ओके पासवर्ड, मुझे पासवर्ड करना है ना, तो log dot info entered password. अब आप सोचोगे कि मैं मतलब हर एक छोटे स्टेप्स के लिए क्यों क्यों लिख रहा हूँ, अभी मैं इसका आपको एक रीज़न दिखाता हूँ, ये मतलब काफ़ी बढ़िया चीज़ है और अब आपको समझ में आएगा कि लॉग फाइल मतलब की नीड क्या है। ठीक है, एंटर्ड पासवर्ड डाल दिया। और फिर यहाँ पर भी लिख देते हैं logged dot info clicked login, ठीक है, क्लिक्ड लॉगिन भी कर दिया। अब यहाँ पर ये टेस्ट केस है, तो अगर वेलकम आ रहा है तो ऐसा ट्रू, तो ऐसा ट्रू मतलब log dot info, log dot info test case pass, ठीक है, टेस्ट केस पास। वरना देखिए, वरना लॉग डॉट क्रिटिकल, क्योंकि ये मेरे लिए एरर नहीं है, मेरे लिए क्रिटिकल है, क्योंकि मतलब अगर लॉग इन ही नहीं होगी तो मैं अंदर के टेस्ट केस कैसे करूँगा, तो मतलब ये बग क्रिटिकल है। टेस्ट केस फील्ड, ठीक है, डन। ओके, एक बार ना इसी को चला कर देख लेते हैं पहले कि ये logs आ रहे हैं नहीं आ रहे। ओके, कॉन्फ टेस्ट को मैं काट देता हूँ, नीड नहीं है, इसकी भी अभी नीड नहीं है। लॉगर ठीक है, और लॉगर को हमने logs में हम स्टोर कर रहे हैं इस वाले फोल्डर में, ठीक है। ओके, अब हमें ये टेस्ट केस रन करना है, मतलब लॉगिन। तो लॉगिन के लिए pytest, फिर इसका ये है टेस्ट लॉगिन, कॉपी पाथ, ठीक है। ओके, ये फॉर स्लैश गलत है, ये वाली आएगी login dot P Y. I think सब करेक्ट है, अब रन करा के देखते हैं। ओके, बट यहाँ पर शायद तीनों तीनों है ना, हाँ तीनों टेस्ट केस हैं, कोई नहीं, तीनों चलेंगे एक के बाद एक। अरे अच्छा वो, अच्छा वो क्लोज हो गया, वो आ, पास होने के बाद क्लोज हो गया। ओके, दोनों पास, तीसरा भी पास ही होगा अब। logs के अंदर कुछ आया, आ गया, इसे ओपन करते हैं। देखिए टेस्ट केस वन था, टेस्ट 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 स्टार्टिंग, शायद मैंने दो बार टेस्ट लिख दिया है वहाँ पर। Entered user name, entered password, clicked login, test case pass, तो ठीक है, मतलब logs जनरेट हो रहे हैं। अब इसका फ़ायदा क्या है, uh, एक तो ये है कि यहाँ पर भी logs आ रहे होंगे ना। ओके, यहाँ पर अभी logs नहीं आ रहे, चलिए ठीक है। देखिए कभी कभी ऐसा हो, होगा आपके साथ भी कि आ, ये कौन सा था, ये पेज ऑब्जेक्ट्स में लॉगिन पेज था। तो देखिए कभी कभी ऐसा होगा कि ये ना एक्स पाथ चेंज होंगे, मतलब लाइक ये लाइक हमेशा नहीं होगा, बट कभी कभी जैसे कि एक्स पाथ है ये, जैसे कि वो कोई न्यू एक्स पाथ आ जाएगा, जैसे आप आईडी रखेंगे या किसी से क्लास नेम रखेंगे तो कभी कभी ये न्यू हो जाएगा, तो मतलब हम ये ये हमेशा हमेशा ये नहीं रहेंगे। तो जैसे फॉर एग्जांपल ये पासवर्ड वाला चेंज हो गया, जैसे इसमें से मैं एक एस हटा देता हूँ, मतलब एग्जाम्पल के लिए, ठीक है। अब ये टेस्ट केसेस है, टेस्ट केसेस में बाकी दो को मैं कमेंट आउट कर रहा हूँ क्योंकि फालतू में टाइम वेस्ट ही होगा। तो एक बार इसे दोबारा रन करके देखते हैं, ठीक है। फर्स्ट चल रहा है और हमने उसी में logs इंप्लीमेंट करे हैं।
देखिए फेल हो गया। अब देखिए यहाँ पर logs आ गए, फेल होता तो logs आ गए। अब देखिए logs क्या है, देखिए टेस्ट केस वन, पहला टेस्ट केस था, टेस्ट केस स्टार्टिंग हो गया, entered user name, user name मैंने एंटर कर दिया, अब उसके बाद के logs नहीं है, तो मतलब यूज़र नेम के बाद ही कुछ गड़बड़ हुई है। तो सीधा पता चल रहा है कि यूज़र नेम के बाद ही कुछ गड़बड़ है, लाइक एंटर्ड यूज़र नेम, मतलब यहाँ तक के logs जनरेट हुए हैं तो इसके बाद के नहीं हुए, तो मतलब यहाँ पर कुछ गड़बड़ है नेक्स्ट स्टेप में, क्योंकि इसके बाद ही नेक्स्ट स्टेप है और ये एग्जीक्यूट नहीं हुआ। तो देखिए ये logs में, ये logs का बेनिफिट है कि हम, हम अगर जैसे कि पूरा जनरेट होगा तो हम देख सकते हैं कि हमने क्या-क्या टेस्ट करा, और अगर पूरा जनरेट नहीं हुआ तो हम देख सकते हैं ईजिली कि कहाँ पर गड़बड़ थी। तो ये है बस बेनिफिट लॉग का। और ये हम लॉग फाइल डेवलपर्स को शेयर भी कर सकते हैं, तो वो भी देख सकते हैं कि मतलब कहाँ पर गड़बड़ है, क्या है। बट ये तो खैर कुछ डेवलपर की गड़बड़ नहीं है, ये हमारा, हमारी गड़बड़ है कि मतलब एक्स पाथ अपडेटेड नहीं था। ओके, तो ये हमारे लिए है मतलब मेनली। ओके, तो ऐसे हम logs इंप्लीमेंट कर लेंगे। बाकी टेस्ट केसेस में मैं नहीं कर रहा वरना टाइम ज़्यादा लग, लग जाएगा। नेक्स्ट वीडियो में मैं रेडी रखूँगा बाकी टेस्ट केसेस में। सेम आपको यही करना है, मतलब लॉग क्लास है, ये, ये कॉमन आएगी और फिर यहाँ से लॉग बनाना स्टार्ट कर देना टेस्ट केसेस में। और सेम उसके लिए भी यही है, आ, कौन सा था टेस्ट केसेस, ये टेस्ट ये वाला, आ, अच्छा वो एम्प्लॉयमेंट स्टेटस वाला, तो इसमें भी लॉग इम्प्लीमेंट कर लेंगे। ये मैं नेक्स्ट वीडियो में रेडी रखूँगा इसमें भी इम्प्लीमेंट करके, क्योंकि अगर अभी करूँगा तो ज़्यादा टाइम हो जाएगा। तो बाकी logs भी देख लिया हमने, एक रिपोर्ट और कर, देख लेते हैं जल्दी से। तो रिपोर्ट जनरेट करने के लिए आपको पता है क्या करना है। सबसे पहले तो वो डाउनलोड करना है, ओके पैकेज। देखिए मैंने बताया था ना स्टार्टिंग में कि मेरा यहाँ पर पता नहीं क्या ग्लिच आ रहा है ये, कि मेरा ग्लोबल एनवायरनमेंट एक्टिव है, तो मतलब इसमें ऑलरेडी होगा, बट आपके में आपको पहले इंस्टॉल करना पड़ेगा। जैसे pip install pytest hyphen H T M L, मेरे में बताएगा कि पक्का इंस्टॉल्ड है, सक्सेसफुल इंस्टॉल्ड। अच्छा ओके, पता नहीं क्या था ये, अब क्यों आ रहा है ये, मुझे तो थोड़ा क्लियर नहीं है ये, मैं देखूंगा इसे भी। अब उसको रिपोर्ट जनरेट करने के लिए क्या था, pytest hyphen hyphen H T M L equals to, अब रिपोर्ट का पाथ, रिपोर्ट का पाथ क्या है, हमने ये रिपोर्ट्स बनाया है ना, तो R E P O R report slash, अब रिपोर्ट का name reports dot H T M L, ठीक है। अब मैंने pytest डाला था, मतलब दोनों टेस्ट केस चलेंगे, और दोनों टेस्ट केस चलेंगे तो ये वाला टेस्ट केस फेल होगा, क्योंकि मैंने इसमें वो हार्ड कोड कर रखा है उसका नाम।
यहाँ पर ये और ये यहाँ पर ये मतलब रैंडम स्ट्रिंग स्ट्रिंग डालनी थी, बट मैंने हार्ड कोड कर रखा है तो ये फेल होगा क्योंकि ये ऑलरेडी नाम रजिस्टर्ड है। तो या तो मैं लाइक नॉर्मल बस ये वाला चला कर देख लेते हैं। वैसे आपको पता है कि अब क्या होगा कि यहाँ पर reports इस वाले फोल्डर में आ जाएगी, तो चलिए एक बार चला कर देख ही लेते हैं। आ, क्या करना है मुझे, लॉगिन पेज का कर लेते हैं, टेस्ट केस बस। तो ये कॉपी पाथ, इसका path from the content root, और वो मुझे डालना है pytest के बाद। ठीक है, एंटर मारता हूँ। इसका मतलब है अब बस वही एक फ़ाइल चलेगी और उस फाइल में मैंने दो टेस्ट केसेस को कमेंट आउट किया हुआ है, मतलब एक ही टेस्ट केस चलेगा। ठीक है, वो पास है। और reports में देखिए reports में भी रिपोर्ट बन गई। इसे करते हैं ओपन इन ब्राउज़र क्रोम। ठीक है, पास है वो। और पास में देखिए logs आ रहे हैं सारे, कैप्चर्ड logs. ड्यूरेशन मतलब इतने सेकंड का टाइम लगा उसे, उन्नीस सेकंड। और बाकी मैंने तो ये आपको बता रखा है टाइटल कैसे चेंज करना है, यहाँ पर कैसे ऐड करना है, समरी में कैसे ऐड करना है, लिंक्स और वो सब कैसे ऐड करना है। बाकी स्क्रीनशॉट रह गया, स्क्रीनशॉट को हम नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं। ओके, तो अब जैसे reports भी कंप्लीट हो गई हमारी, logs भी हो गया। logs को मैं अभी मतलब इम्प्लीमेंट कर दूंगा बाकी टेस्ट केसेस में, अगर आपके सामने करूँगा तो वीडियो और भी लंबी हो जाएगी। तो logs को मैं कर दूंगा, और जो थोड़ी बहुत चीज़ें और रह गई हैं उसे हम एक लाइक लास्ट पार्ट में देखेंगे, थर्ड पार्ट में। तो फिर मिलते हैं फिर थर्ड पार्ट में। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, उससे मेरी थोड़ी हेल्प हो जाएगी। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।